हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। स्टूडेंट्स, आज मैं जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 9.1 class 8 की मैथ से 3 का फोर्थ पार्ट है। बाकी मैंने first part, second part, third part के वीडियोस बना रखे हैं। अगर आपको ज़रूरत है तो आप जा करके प्लेलिस्ट से वीडियो को देख सकते हैं। तो इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक देखें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ वीडियो कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन का थ्री का थर्ड पार्ट है, ऐड द फॉलोइंग। हमें यहाँ पर ये जो algebraic expression दिए गए हैं इनको ऐड करना है। पहला expression L square plus M square, दूसरा है M square plus N square, तीसरा है N square plus L square और चौथा है two L M plus two M N और प्लस टू एन एल। तो देखो, इसको मैं ज़्यादातर हॉरिजॉन्टल मेथड से करना अच्छा पसंद करूंगा, लेकिन पहले मैं आपको कॉलम मेथड से बताऊंगा कि भाई इसमें क्या प्रॉब्लम आएगी। ठीक है, solution by column method, column method. ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी पहले एक्सप्रेशन दी है उसको ऐसे राइट कर लीजिए। तो L square plus M square हमने राइट कर लिया। अब दूसरा एक्सप्रेशन जब लिखेंगे तो देखो यहाँ पर एम स्क्वायर है तो यहाँ पे ना लिख करके बल्कि एम स्क्वायर के नीचे लिखेंगे, क्योंकि हम लाइक टर्म के नीचे ही लाइक टर्म को लिखते हैं। एन स्क्वायर इसमें नहीं है तो अब बगल में राइट कर देंगे। ठीक है, अब इसमें देखो हमारे पास एन स्क्वायर है तो उसको एन स्क्वायर के नीचे लिखेंगे, एल स्क्वायर है तो उसको एल स्क्वायर के नीचे लिखेंगे। ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि अगर लाइक टर्म नहीं है तो उसके नीचे, बिल्कुल नहीं, लाइक टर्म के नीचे ही लाइक टर्म को राइट करना है। अब यहाँ पर अगला जो है हमारे पास वो है टू एल एम, तो यहाँ पर देखो एल एम कहीं पर है ही नहीं तो बगल में लिख देते हैं टू एल एम। इसी प्रकार से टू एम एन भी कहीं नहीं है तो बगल में, और टू एन एल को भी बगल में राइट कर देंगे। ठीक है, अब इनको ऐड करेंगे तो अब आप ध्यान से देखो, ये एल स्क्वायर और ये एल स्क्वायर कितना बचेगा, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, यहाँ पे भी प्लस साइन है, यहाँ पे भी प्लस साइन है, लिखा नहीं है लेकिन प्लस होगा। तो one L square one L square कितना हो जाएगा, टू एल स्क्वायर। ठीक है, इसी प्रकार से one M square one M square कितना हो जाएगा, plus two M square. Sign plus का भी आएगा यहाँ पर भी, एन स्क्वायर और एन स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू एन स्क्वायर। बाकी इनमें कुछ है नहीं तो इनको ऐसे ही राइट करना पड़ेगा, two L M plus two M N plus two N L. ठीक है, ये इसका एडिशन होगा। लेकिन आप एक चीज़ देखो, यहाँ पर क्या है ना, टू सब में से कॉमन है तो आप टू कॉमन कर लीजिए, L square plus M square plus N square plus L M plus M N plus N L. ठीक है, तो ये हमारा आंसर आएगा स्टूडेंट्स बाय कॉलम मेथड से। ठीक है, तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए, फिर मैं बताऊं कि कॉलम हॉरिजॉन्टल मेथड से हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे।
तो चलिए फिर आपने वीडियो को पॉज करके इसको राइट डाउन कर लिया होगा, हम इसको मिटा देते हैं। अब हम इसका सॉल्यूशन बाय हॉरिजॉन्टल मेथड से करते हैं। हॉरिजॉन्टल मेथड का मतलब होता है रो वाइज, यानी कि एक लाइन में। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है कि जो भी एक्सप्रेशन दी है उसको आप राइट कर लीजिए। For example L square plus M square हमारा पहला एक्सप्रेशन था, इसको ब्रैकेट में राइट कर लेंगे। फिर एडिशन होने की वजह से प्लस का साइन लगा देंगे और ब्रैकेट ओपन दूसरा टर्म यानी कि दूसरा एक्सप्रेशन, इसको भी क्लोज कर देंगे। प्लस होने, ऐड होने के लिए प्लस साइन, तीसरा एक्सप्रेशन राइट करेंगे N square plus L square, फिर प्लस साइन क्योंकि हमें एडिशन करना है, two L M two M N और प्लस टू एन एल। इसके बाद कोई टर्म है नहीं तो फिर इसको एज इट इज रहने देंगे। अब क्या करना है देखो, सबसे पहले आप ब्रैकेट को जब खोलोगे तो सब में प्लस साइन है, तो साइन की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं, आप बस ऐसे ही लिखते रहिए। L square plus M square plus M square plus N square plus N square plus L square plus two L M plus two M N plus two N L, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक स्टेप स्किप नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए मैं थोड़ा इसको डिटेल में लिखता हूँ। कैसे, सबसे पहले मैं ये करता हूँ कि जैसे ये एल स्क्वायर है तो ऐसा एल स्क्वायर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, तो इसके बगल में लाके राइट कर दीजिए। फिर यहाँ पर प्लस एम स्क्वायर है और फिर यहाँ पर प्लस एम स्क्वायर है। अब यहाँ पे देखिए प्लस एन स्क्वायर है, प्लस एन स्क्वायर है, बाकी ये तो है ही plus two L M plus two M N और प्लस टू एन एल, ठीक है। अब आप ध्यान से देखो, यहाँ पे कुछ लगा मतलब लिखा नहीं है, लेकिन ये प्लस वन है और ये भी वन है। वन लिखा नहीं होता है algebraic expression में, वन लिखा नहीं होता लेकिन वन होता है। तो one L, one L square plus one L square become two L square, one M square और one M square become two M square. इसी प्रकार से N square plus N square become two N square, और ये एज इट इज राइट कर लेंगे क्योंकि आ-, ऐसा कोई है नहीं एल एम। अब ध्यान देना, बहुत बच्चे क्या करेंगे, इसको टू प्लस टू थ्री कर लेंगे, लेकिन हम ऐसा इसलिए नहीं कर सकते, ये लाइक टर्म नहीं है। यहाँ पर एल है, यहाँ पे एल नहीं है, यहाँ पर एन है और यहाँ पर एल है, ठीक है। तो ये लाइक टर्म नहीं है। लाइक टर्म वो होता है जिसमें सेम सेम वेरिएबल और उनकी पावर भी सेम सेम हो। तो ये एज इट इज राइट कर लेंगे।
इतना कर लिया हमने। अब देखो यहाँ पे सब में से टू कॉमन है, क्या है, सब में से टू कॉमन है, तो टू कॉमन कर लीजिए, यानी कि L square plus M square plus N square plus L M plus M N plus N L, ठीक है। तो ये हमारा हॉरिजॉन्टल मेथड से ये आंसर आएगा। तो दोनों ही मेथड से मैंने आपको करके बता दिया है। कौन सा मेथड आपको सबसे अच्छा लगा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अगर वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो लेकर मिलते रहेंगे, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।